Hello friends, welcome to MikiPedia classes. This is Mohit Anand and I am here with the second mock test related to general awareness for upcoming JKSSB exam and particularly the class 4 exam. But remember one thing, ये सिर्फ क्लास फोर एग्ज़ाम के लिए नहीं है, आ, जो JKSSB panchayat account sorry finance accounts assistant या फिर जो सब इंस्पेक्टर या इंस्पेक्टर की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए भी ये इंपॉर्टेंट है। सो, आपको बता दूँ कि वो लोग भी इन टेस्ट को देख सकते हैं, उनको भी एक आइडिया लग जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं वो कवर किए गए हैं इन एग्जाम्स में। ठीक है, सो <clears throat> चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और अगर पसंद आए तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। सो फोर्टी क्वेश्चंस जो हैं वो हम डिस्कस करेंगे इस यू नो वीडियो में, जो रिले रहेंगे आपके GENERAL AWARENESS से रिलेटेड। अब ध्यान रखिएगा, नेक्स्ट वीडियो जो मैं वो पर्टिकुलरली साइंस पे लेके आऊँगा। साइंस के कुछ <clears throat> फिफ्टी एम सी क्यूज़ हम डिस्कस करेंगे। सो वो उसमें साइंस जो है आपकी ऑलमोस्ट कवर हो जाएगी। So without wasting much time let's start the test and take question number one. So first question is the Moplah rebellion of 1921 occurred in, कहाँ पे हुई थी 1921 में? सो, ध्यान रखिएगा मोपला या बहुत जगह आपको मीपला रेबिलियन भी मिलेगा। सो, एक पीजेंट मूवमेंट थी जो इंडिया में हुई थी 1921 में। एक्चुअली इसकी हिस्ट्री बहुत पुरानी है, बट आउटबर्स्ट जो हुआ, जो actual outburst was in 1921, and ये कुछ एक चुनिंदा ऐसी रेबिलियंस में से है जो मुस्लिम टीनेंट्स ने किसके अगेंस्ट की थी, हिंदू लैंडलॉर्ड्स के अगेंस्ट की थी। सो मुस्लिम टीनेंट्स थे, मुस्लिम पीजेंट्स थे, उन्होंने हिंदू लैंडलॉर्ड्स के अगेंस्ट मोपला रेबिलियन की थी 1921 में। और कहाँ की थी, मालाबार रीजन में। सो मालाबार रीजन आज का आपका केरला का रीजन है, और जिन लोगों ने ज्योग्राफी थोड़ी बहुत पढ़ी है उनको पता होगा कि हम जो वेस्टर्न कोस्टल प्लेन्स हैं उनको डिवाइड करते हैं कोंकण, कन्नड़ और मालाबार में। सो जो केरला वाले वेस्टर्न घाट्स हैं और अरेबियन सी के बीच में जो प्लेन्स हैं उनको मालाबार बोला जाता है। सो मालाबार रीजन के टी जो पीपल थे, जो टीनेंट्स थे, पीजेंट्स जिनको मोपलाज कहा जाता था, उन्होंने 1921 में रेबिलियन किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। The Rowlatt Act was passed in which year? So Rowlatt Act history में एक बड़ा इनफेमस एक्ट है जिसके बाद जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था या जिसकी वजह से हुआ था। सो रावलेट एक्ट कब पास किया गया था? सो, ये आपके ऑप्शन हैं सब दिए हुए। सो रिमेंबर, रावलेट एक्ट 1919 में पास किया गया था। 18 मार्च 1919 को इसको इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है जो दिल्ली में, उसने किया था।
क्योंकि सिडनी रावलैट ने इस एक्ट को रिकमेंड किया था, इसलिए इसको नाम दिया जाता है रावलैट एक्ट। सो अगर क्वेश्चन आएगा कि किसकी रिकमेंडेशन पे, सो सिडनी रावलैट की रिकमेंडेशन पे। एक दूसरा, इसका जो पूरा नाम था वो था anarchical and revolutionary crimes act of 1919, जिसमें ये प्रोविज़न रखा गया था कि ब्रिटिशर किसी को भी इंडिया की टेरिटरी में टेररिज्म फैलाने के चार्ज पे दो साल तक अरेस्ट करके रख सकते हैं विदाउट एनी ट्रायल, मतलब किसी भी कोर्ट में पेशी किए बिना दो साल तक उसको अरेस्ट किया जा सकता है। सो ये रावलेट एक्ट का बेसिक प्रोविज़न था, जिसके चलते इसको लोगों ने अपोज किया था और जलियांवाला बाग वाला पूरा जो है वो सीन हुआ था। Clear. Next question, the East India Association कब बनी थी? ध्यान रखिएगा, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन लंदन में बनाई गई थी, बनाई थी दादा भाई नारोजी ने। तो दादा भाई नारोजी का आपने नाम सुना होगा, he is considered as the grand old man of India. So ना दादा भाई नारोजी ने बनाई थी और वो ईयर था 1866। सो ये क्वेश्चन पेपर में काफ़ी बार आता भी है कि जो ईस्ट इंडिया एसोसिएशन है क्यों इंपॉर्टेंट है। Remember, East India Association is considered as the predecessor of the Congress. So Indian National Congress की अगर प्रीडिसेसर यानी उससे पहले कोई ऑर्गेनाइजेशन जो बनी है जो इम्पोर्टेंट उस लेवल की रही या जिसने बाद में मिल के क्या बनाया, इंडियन नेशनल कांग्रेस बनाई, that was East India Association. So basic जो you know idea INC बनाने का था वो ईस्ट इंडिया एसोसिएशन से ही आया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। So next question is who called Subhash Chandra Bose as Desh Nayak. So इनमें से किसने सुभाष चंद्र बोस को नाम दिया था देश नायक? सो सुभाष चंद्र बोस आपको पता है, सो इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें तो आपने पढ़ी ही होंगी, बट इंडियन नेशनल आर्मी जिससे रिलेटेड थे ये ध्यान रखिएगा। और he was the person who gave this slogan give me your blood I will give you freedom. ठीक है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। और 1938 और 39 में, 1939 में ये कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे हैं दो साल। सो इनको देश नायक का जो टाइटल है वो दिया था रविंद्रनाथ टैगोर ने। सो रविंद्रनाथ टैगोर के रिलेटेड भी आपने चीज़ ध्यान रखनी है कि रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुजी कहा, गुरुदेव कहा जाता था। सो गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर। <coughs> और गीतांजलि के लिए इनको नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था। Clear. Next question, the battle of Jammu was fought in the year. So battle of Jammu कब हुई थी? ध्यान रखिएगा, बैटल ऑफ जम्मू वो जो हुई थी इसके बाद जम्मू का रूल जो है वो एक्चुअली महाराजा रंजीत सिंह के पास चला गया था। महाराजा रंजीत सिंह ने अपने बेटे को यहाँ पे इस्टेब्लिश किया एज the ruler.
पर कुछ साल बाद जब वो अच्छे से काम नहीं कर पाए, लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम हो गई जम्मू में, उसके बाद महाराजा गुलाब सिंह जी के जो फादर थे उनको महाराजा जो राजा किशोर सिंह जी थे उनको जम्मू का राज दे दिया गया था। सो बैटल ऑफ जम्मू जो है वो एक्चुअली हुई थी 1808 में, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। Next question, the Tropic of Cancer does not pass through which state. So जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है जिसको हम कर्क रेखा बोलते हैं वो इंडिया की इनमें से किस स्टेट से पास नहीं होती है। सो ध्यान रखिएगा किस में से नहीं होती है, ठीक है। So your options are Gujarat, Rajasthan, UP, West Bengal. देखिए गुजरात से स्टार्ट कीजिए, गुजरात से राजस्थान, राजस्थान के बाद मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद छत्तीसगढ़ से होते होते वेस्ट बंगाल से होते त्रिपुरा और मिजोरम पे जाती है। सो उत्तर प्रदेश उसके बीच में नहीं आता है। So the right answer is UP. So ये ध्यान रखिएगा और सिर्फ और ये भी नोट डाउन कर लीजिएगा कि किन किन स्टेट से जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो पास होता है। सो ध्यान रखिएगा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो आठ इंडियन स्टेट से पास होता है। वो स्टेट्स हैं गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। सो ये स्टेट्स के नाम भी याद रखिएगा और टोटल नंबर भी ध्यान में रख, रखना है आपको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। Which of the following place is famous for Loktak lake. इनमें से कौन सी जगह, कौन सी स्टेट जो है वो फेमस है लोकतक लेक के लिए। सो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो ध्यान रखिएगा। लास्ट वीडियो में मैंने लोनार लेक की बात की थी, इस वीडियो में लोकतक लेक है। So Manipur is famous for Loktak lake. Next question, the southern most point of Indian territory is. Indian territory का सबसे सदर्न मोस्ट पॉइंट कौन सा है? सो, मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था कि अगर आपको southern most point of Indian mainland बोलेंगे so that is Cape Comorin या फिर कन्याकुमारी जिसको बोलते हैं। बट अगर इंडियन टेरिटरी का पूछेंगे <clears throat> तो that is the southern most point of actually Nicobar islands. So जो निकोबार आइलैंड का सदर्न मोस्ट पॉइंट है that is Indira Point, it is the southern most point of Indian territory. Clear? Next question, Kalbelia which is a tribal dance is in the state of. So Kalbelia किस स्टेट का ट्राइबल डांस है? सो कल्चर वाले पोर्शन से ये क्वेश्चन है आपका, तो ध्यान रखिएगा राजस्थान का जो है ट्राइबल डांस है Kalbelia. Next question, what is Panchayatan? So Panchayatan क्या है? Your options are an assembly of five man. ध्यान रखिएगा ये नहीं है, क्यों? क्योंकि पाँच मैन की असेंबली को पंचायत बोलते हैं, पंचायतन नहीं बोलते। एक्चुअली में पंचायतन है a type of temple making, जो मंदिर बनाने का टाइप है उसमें उसमें क्या होता है कि चार श्राइन्स आगे पीछे सब्सिडरी श्राइन्स बनाए जाते हैं और मेन श्राइन जो है वो बीच में होता है। सो एक्चुअली टोटल मिला के पाँच श्राइन बनते हैं, इसलिए इसको पंचायतन स्टाइल जो है वो कहा जाता है। Next question, Humayun's tomb is located in, Humayun का टोम्ब जो है वो कहाँ पे बना हुआ है? So remember the right answer is New Delhi. So Humayun का टोम्ब कहाँ है? हुमायूं का मकबरा is in New Delhi. Next point is, question is, how many persons have received the Sahitya Akademi Award in Dogri language? अभी तक कितने लोगों को टोटल साहित्य अकादमी अवार्ड मिल चुका है डोगरी लैंग्वेज में? So your options are 45, 46, 47 और 48। So remember the right answer is 47। So ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वही क्वेश्चन है, सिर्फ लैंग्वेज चेंज है कि कश्मीरी लैंग्वेज में अभी तक कितने लोगों को साहित्य अकादमी अवार्ड मिल चुका है। साहित्य अकादमी अवार्ड मैंने आपको शायद बताया था कि it is the second highest literary award of the country, 1954 में इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। सो अभी तक कश्मीरी लैंग्वेज में 49 लोगों को मिल चुका है Sahitya Akademi award. Clear. Next question is, इनमें से कौन सा भांड पाथर जो कि ट्रेडिशनल फोक थिएटर है कश्मीर का, उसका एलिमेंट नहीं है? Which one of the following is not an element of the Bhand Pathar? So Bhand Pathar के बेसिकली तीन एलिमेंट्स हैं। सो वो तीन एलिमेंट्स हैं म्यूजिक, डांस और एक्टिंग। फाइटिंग जो है वो उसमें नहीं होती है। सो इसलिए ये ध्यान रखिएगा, fighting is not a part of Bhand Pathar. Clear. Next question, who among the following is called as the father of Dogri language? इनमें से किसको डोगरी लैंग्वेज का फादर कहा जाता है? So your options are Deenbandhu Sharma, Ramnath Shastri, Kunwar Viyogi और Om Sharma. So remember professor Ramnath Shastri जो हैं उनको कहा जाता है फादर ऑफ डोगरी लैंग्वेज। और प्रोफेसर रामनाथ शास्त्री हैं जिनको पद्मा सचदेव जो हैं उन्होंने भारतेंदु हरिश्चंद्र कहा है डोगरी लैंग्वेज का। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। The first Dogri black and white film, so पहली डोगरी फीचर फिल्म जो ब्लैक एंड वाइट थी जिसका नाम था गल्लां होइयां बीतियां, वो किस साल बनाई गई थी? सो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। So remember the right answer is 1966। और पहली कलर्ड फिल्म जो है डोगरी में वो 2010 में बनाई गई, that was मां नी मिलदी, मां नी मिलदी, ठीक है। सो ये ध्यान में रखिएगा। Next question, who among the following was educated at the Mayo College Ajmer? इनमें से कौन से हमारे महाराजा हैं जिनकी पढ़ाई जो है वो मेयो कॉलेज अजमेर में हुई है? सो your options are Gulab, Maharaja Gulab Singh, Hari Singh, Amar Singh या Ranbir Singh. So remember the right answer is Maharaja Hari Singh. इनकी पढ़ाई जो है वो मेयो कॉलेज में हुई, उसके बाद देहरादून में इन्होंने मिलिट्री एकेडमी से मिलिट्री की ट्रेनिंग ली और 1915 में इनको स्टेट की फोर्सेस का कमांडर जो है वो बनाया गया था। Clear. Next question, The J and K Praja Sabha was established in the year. So Jammu Kashmir की Praja Sabha that was the first elected body of the state, ये कब बनाई गई थी? सो, देखिए कश्मीर में एक्चुअली एजिटेशन काफ़ी स्टार्ट हो गई थी महाराजा के अगेंस्ट। सो, जो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस थी उसकी डिमांड्स को देखते हुए महाराजा ने ग्लैंसी कमीशन एस्टैब्लिश किया था और ग्लैंसी कमीशन की रिकमेंडेशन पे एक जम्मू एंड कश्मीर प्रजा सभा बनाई गई थी 1934 में। सो ईयर आपने ध्यान में रखना है। The Prince of Wales College was established in which year? So Prince of Wales College जिसको आज आप जीजीएम साइंस कॉलेज बोलते हो, ये एस्टैब्लिश हुआ था महाराजा प्रताप सिंह के टाइम पे। सो महाराजा प्रताप सिंह ने एक्चुअली में स्टेट में दो डिग्री कॉलेजेस एस्टैब्लिश किए थे। एक किया था 1905 में श्री प्रताप मेमोर प्रताप कॉलेज श्रीनगर में, और दूसरा था प्रिंस ऑफ वेल्स कॉलेज जो जम्मू में एस्टैब्लिश किया गया 1907 में। सो ये ध्यान रखिएगा। Next question, the capital of Karkota dynasty was. So Karkota dynasty की कैपिटल जो थी वो कौन सी थी इनमें से? So remember the right answer is Srinagar. So Srinagar was the capital of Karkota dynasty. Next is which of the following is a west flowing river. इनमें से कौन सा जो है वो एक वेस्ट फ्लोइंग रिवर है? वेस्ट फ्लोइंग रिवर इस तरह से कि ये है अरेबियन सी, ये है बे ऑफ बंगाल। सो जो रिवर्स अरेबियन सी में गिरते हैं उनको वेस्ट फ्लोइंग रिवर बोलते हैं, और जो बे ऑफ बंगाल में गिरते हैं गिरते हैं उनको ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स बोलते हैं। सो इनमें से कौन सा रिवर ऐसा है जो एक वेस्ट फ्लोइंग रिवर है? So your options are Narmada, Mahanadi, Ganga या ब्रह्मपुत्र। देखिए महानदी, गंगा और ब्रह्मपुत्र तीनों जो है वो बे ऑफ बंगाल में गिरते हैं। नर्मदा जो है वो अरेबियन सी में गिरती है, इसलिए Narmada is the only west flowing river given in the options. Clear? Next question, which famous international tennis tournament is held in the month of January every year? So इनमें से कौन सा फेमस इंटरनेशनल टेनिस टूर्नामेंट है जो हर साल जनवरी में ही होता है? So remember the right answer is Australian Open. देखिए उसका रीज़न है, ऑस्ट्रेलिया जो है वो सदर्न हेमिस्फीयर में है, तो सदर्न हेमिस्फीयर में जन जनवरी का टाइम जो है वो गर्मी का टाइम होता है, इसलिए बाकी सारी जगह यूएस भी और फ्रांस भी दोनों में इस टाइम सर्दी होती है। सो ऑस्ट्रेलिया में बेसिकली जो जनवरी में खेला ऑस्ट्रेलियन ओपन खेला जाता है। ठीक है, next question, on which river Polavaram project is constructed. इनमें से किस रिवर पे पोलावरम प्रोजेक्ट जो है वो बना हुआ है? फिर ऑप्शंस आर मेघना, महानदी, कृष्णा या Godavari. So remember the right answer is Godavari. So Godavari में आंध्र प्रदेश में you will find Polavaram project.
Next question is which of the following rivers is mentioned as Krishana in Atharvaveda? Atharvaveda में इनमें से किस रिवर को कृष्णा कहा गया है? So your options are Jhelum, Chenab, Ravi या Beas. So remember the right answer is Chenab. Chenab को ऋग्वेद में असिक्नी कहा गया है, अथर्ववेद में कृष्णा कहा गया है और महाभारत में उसको चंद्रभागा कहा गया है। Clear? Next question is the river Tawi rises from Kailash Kund glacier. Tawi river जो है वो कैलाश कुंड ग्लेशियर से निकलता है, तो वो कैलाश कुंड ग्लेशियर कहाँ पे है? फिर options are Poonch, Bhaderwah, Verinag या Sonamarg. So let me tell you the right answer. The right answer is Bhaderwah. Bhaderwah से तवी जो है वो राइज होती है कैलाश कुंड ग्लेशियर से। Next is the Rangil water treatment plant. Rangil water treatment plant जो है वो किस रिवर में बनाया गया है वाटर को साफ करने के लिए? So your options are Jhelum, Sindh, Poonch या Neelum river. So remember the right answer is Sindh river. Sindh river में you will find Rangil water treatment plant. Next question is which of the following state shares border with China? इनमें से कौन सी स्टेट जो है वो चाइना के साथ बॉर्डर शेयर करती है? So your options are Chhattisgarh, Uttarakhand, Punjab या Haryana. So remember the right answer is Uttarakhand. Uttarakhand shares border with China. इसके अलावा ना तो छत्तीसगढ़, ना ही पंजाब और ना ही हरियाणा कोई बॉर्डर शेयर करते हैं पाकिस्तान चाइना के साथ। Next question is the princely state of J and K came into existence in which year? इनमें से किस साल में J and K as a princely state बनती है? सो, आपको पता होगा कि मैंने आपको बताया 1808 में एक बैटल हुई है जिसके अंडर जम्मू का रूल, जम्मू को सिख एम्पायर ने कैप्चर किया। फिर उसके बाद नाइन एटीन थर्टी फाइव में लद्दाख को कैप्चर किया था और 1819 में कश्मीर कैप्चर हुआ था। सो, ये तीनों जब कैप्चर हो चुके उसके बाद सिखों और ब्रिटिशर्स के बीच में वॉर होता है, फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर। और उसके बाद जब ट्रीटी ऑफ अमृतसर साइन होती है जिसमें महाराजा गुलाब सिंह जो है वो कश्मीर को ख़रीदते हैं, उसके बाद आपकी princely state J and K की बनती है। So remember the right answer is sixteenth March 1846। इस डेट को ट्रीटी ऑफ अमृतसर साइन हुई थी और जम्मू कश्मीर और लद्दाख को मिला के princely state of J and K जो है वो बनी थी। <clears throat> Next question is the constitution of J and K was adopted on. So J and K का कॉन्स्टिट्यूशन कब अडॉप्ट किया गया था? So this is important question and rather थोड़ा सा कंफ्यूजिंग भी है, बट ध्यान रखिएगा 17 नवंबर 1956 को जे एंड के का कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट किया गया था। फोर्स में आया था 26 नवंबर 1957 को, और अब तो खैर ख़त्म ही हो गया, बट छब्बीस नवंबर, सॉरी छब्बीस नवंबर नहीं, छब्बीस जनवरी 1957 को जो है वो फोर्स में आया था जे एंड के का कॉन्स्टिट्यूशन, जबकि अडॉप्ट हो चुका था 17 नवंबर 1956 को।
Next question is the Jammu and Kashmir reorganisation act, जिसके अंडर जम्मू कश्मीर को you know दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया, लद्दाख अलग करके यूनियन टेरिटरी बनाया गया, वो कब फोर्स में आया? So remember the right answer is thirty first October two thousand and nineteen. तो 31 अक्टूबर 2019 को जे एंड के जो है वो एक यूनियन टेरिटरी बनी by the J and K reorganisation act. Next is the Rajmahal hills are located in which state? इनमें से किस स्टेट में you will find Rajmahal hills? So your options are Chhattisgarh, Bihar, Jharkhand या Odisha. So remember the right answer is Jharkhand. So Jharkhand में you will find Rajmahal hills which are a part of peninsular plateau, या आप बोले मालवा प्लेट्यू का <clears throat> पार्ट है। Next question, the Muslim conference was formed in which year? So Muslim conference Kashmir में किस साल बनी थी? So your options are 1931, 32, 33 और 34। So remember the right answer is 1932। So 1932 में शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने बाकी लीडर्स के साथ मिलकर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस बनाई थी। Next question is Bharat Ratna was instituted in which year? किस साल भारत रत्न जो है वो पहली बार दिया गया था या कब इंस्टीट्यूट किया गया Bharat Ratna? So your options are 50, 52, 54 और 56। So remember the right answer is 1954। Bharat Ratna साल में मैक्सिमम तीन लोगों को ही दिया जाता है और 1954 में तीन लोग जो थे वो थे सी राजागोपालाचारी, सी वी रमन और डॉक्टर एस राधाकृष्णन। इन तीन लोगों को पहली बार भारत रत्न 1954 में दिया गया था। भारत रत्न प्रेसिडेंट देता है on the recommendation of the prime minister. So prime minister की रिकमेंडेशन पे प्रेसिडेंट जो है वो भारत रत्न जो है देता है। और ज़रूरी नहीं है कि हर साल देना है, बट एक साल में मैक्सिमम तीन ही लोगों को दिया जा सकता है। Next question is Sahitya Akademi award is awarded in how many languages? जो साहित्य अकादमी अवार्ड है ये कितनी लैंग्वेजेस में दिया जाता है? तो ध्यान रखिएगा ये टोटल 24 लैंग्वेजेस में दिया जाता है। 22 लैंग्वेजेस जो हमारी एट्थ शेड्यूल में है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, उसके अलावा दो लैंग्वेजेस, एक इंग्लिश और दूसरी राजस्थानी, ये दो लैंग्वेजेस मिला के टोटल 24 लैंग्वेजेस में साहित्य अकादमी अवार्ड दिया जाता है। Next question is which of the following is the longest river of peninsular India? इनमें से कौन सी रिवर जो है वो पेनिनसुलर इंडिया की सबसे लंबी रिवर है? So remember your right answer is Godavari, which is called also called as Dakshin Ganga भी बोला जाता है या फिर वृद्ध गंगा भी बोला जाता है। So Godavari is the longest peninsular river.
Next is the highest civilian award of the in country is, India का सबसे हाईएस्ट या सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड कौन सा है? सो आई होप आप सबको ये पता होगा, भारत रत्न, और उसकी डिटेल मैंने आपको पहले बता दी। Next question is the Hindi language is written in which script? इनमें से किस स्क्रिप्ट में हिंदी लैंग्वेज जो है वो लिखी जाती है? So remember the right answer is Devanagari. Perso Arabic में आपकी उर्दू लिखी जाती है, शारदा स्क्रिप्ट में आपकी ट्रेडिशनली कश्मीरी लिखी जाती थी और टाकरी स्क्रिप्ट में आपकी ट्रेडिशनली लिखी जाती थी डोगरी। सो ये ध्यान में रखिएगा। Next question, originally how many languages were there in the eighth schedule of the constitution? तो देखिए कल्चर के पार्ट से ये क्वेश्चन है, इसलिए ऐसा मत सोचिएगा कि ये आपके पॉलिटी में इसमें इंक्लूड करो, but it is there in the Indian culture. So eighth schedule में ट्रेडिश जो ओरिजिनली है वो कितनी लैंग्वेजेस थी? सो रिमेंबर ओरिजिनली चौदह लैंग्वेजेस थी, बाकी की जो आठ लैंग्वेजेस हैं वो बाद में ऐड की गई हैं। और उसमें भी एक चीज़ ध्यान रखिएगा, एक ही फॉरेन लैंग्वेज हमारी एट्थ शेड्यूल में इंक्लूडेड है, दैट इज़ नेपाली, और English is not there in the eighth schedule, ये ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। Next question, the term cue is related to, cue term किससे रिलेटेड है, किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? तो आपने देखा होगा जब हम बिलियर्ड्स या स्नूकर खेलते हैं तो जो हम you know वो स्टिक्स ही पकड़ते हैं, that is basically called as cue, और जो बॉल्स होती हैं they are called as cue balls. So billiard से रिलेटेड है term cue. Next question, and this probably is the last question, या this is last question, which one of the following is the oldest football tournament in India? इनमें से सबसे ओल्डेस्ट फुटबॉल टूर्नामेंट इंडिया का कौन सा है? So remember that is Durand Cup 1888 में स्टार्ट हुआ था और अभी तक चल रहा है। So it is the oldest football tournament of India. So ये 40 क्वेश्चन थे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिन्होंने पढ़ा है बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने अभी नहीं पढ़ा है वो इनको नोट डाउन कर लें अच्छे से और इनको रिवाइज़ कर लें ताकि पेपर में ऐसे ही बेसिक क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। सो आई होप ये लेक्चर आपको क्लियर है। एक और मॉक टेस्ट लेके within a couple of days I will come और आपके चार पांच मॉक टेस्ट में मैं जीएस को आपको कवर करवा दूंगा। और अब तो वैसे भी एग्ज़ाम का टाइम है तो आपके पास इस टाइम जो अगर जो इस टाइम चीज़ें पढ़ी होंगी वो भूलेंगी नहीं। सो बेटर है कि आप मॉक टेस्ट को बार बार रिवाइज़ कीजिए और वीडियो को प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा। So with this I will end this video. Take care, God bless you all.